क्या Lalit Modi को धोखा देकर Sushmita Sen ने एक बार फिर से अपने एक्स बॉयफ्रेंड Rohman Shawl का हाथ थाम लिया है? सुष्मिता कब कौन सी गली मुड़ जाएं ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन Lalit Modi से अफेयर का ऐलान करने के कुछ ही दिनों बाद सुष्मिता एक बार फिर रोहमन के करीब आती नजर आ रही हैं। हाल ही में सुष्मिता के पिता का बर्थडे था, जिसमें वो इंस्टाग्राम लाइव कर रही थीं। इस दौरान उन्होंने ध्यान नहीं दिया और उनके कैमरे में रोहमन भी नजर आने लगे। हालांकि जैसे ही रोहमन को इस बात का एहसास हुआ, वो कैमरे से साइड हट गए। इसके बाद सुष्मिता ने रोहमन की तरफ कैमरा नहीं घुमाया। वहीं कल रात सुष्मिता आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा के प्रीमियर पर पहुंची थी। इस दौरान भी रोहमन उनके साथ थे, लेकिन जब सुष्मिता फोटोज के लिए सामने आई तो रोहमन उनके साथ नहीं थे। रोहमन मीडिया से बचते हुए चुपचाप अंदर चले गए थे। सुष्मिता और रोहमन ने पिछले साल दिसंबर महीने में ब्रेकअप का ऐलान कर दिया था। हालांकि ब्रेकअप के बाद भी कभी-कभी रोहमन और सुष्मिता मिलते रहे, लेकिन अब एक बार फिर सुष्मिता और रोहमन लगातार एक साथ दिखाई देने लगे हैं। सुष्मिता की दोनों बेटियां रोहमन को फादर फिगर मानती हैं। ब्रेकअप के बाद भी बेटियों ने रोहमन से अपना रिश्ता नहीं तोड़ा और शायद यही वजह है कि सुष्मिता एक बार फिर रोहमन के करीब आती दिख रही हैं। वहीं दूसरी तरफ Lalit Modi लंदन में हैं, वो भारत भी नहीं आ सकते। ऐसे में सुष्मिता से जल्दी जल्दी मिलना उनके लिए बहुत मुश्किल है। लोग पहले से ही कयास लगा रहे थे कि सुष्मिता और Lalit Modi का रिश्ता ज़्यादा दिनों तक नहीं टिक सकेगा। फिलहाल तो अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी हो गई, लेकिन एक बात तो सच है कि लोग सुष्मिता और रोहमन को एक साथ देखना चाहते हैं। सुष्मिता और Lalit Modi के रिश्ते से लोग बिल्कुल भी खुश नहीं हैं। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood pe charcha को सब्सक्राइब कीजिए।